हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि एच टी एम एल में लिंकिंग क्या होती है, एक्सटर्नल लिंक क्या होता है और इंटरनल लिंक क्या होता है। इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है इंट्रोडक्शन टू HTML links। तो इसकी यहाँ पे डेफिनेशन जानेंगे। तो ये इसकी डेफिनेशन है, एक ऐसा लिंक जो टेक्स्ट या इमेज हो जिस पर क्लिक करने पर आप किसी दूसरी विंडो या पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएं, अर्थात जब भी आप किसी लिंक पर अपना कर्सर ले जाते हैं तो वह कर्सर एक क्लिकेबल हैंड आइकन यानी उस पर कर्सर चेंज हो जाए। लिंक का प्रयोग बेसिकली एक पेज से दूसरे पेज पर जाने के लिए किया जाता है। लिंक को क्रिएट करने के लिए ए टैग का प्रयोग किया जाता है, जहां ए का पूरा नाम एंकर टैग होता है। इस टैग से सबसे बेसिक एट्रीब्यूट href होता है। इसके बाद है एच टी एम एल लिंक का सिंटैक्स। तो ये यहाँ पे एच टी एम एल लिंक का सिंटैक्स दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है ए, ए का मतलब है एंकर टैग। इसके बाद यहाँ पे href, इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे डबल क्वाटेशन में यू आर एल लिखा हुआ है और इसके बाद यहाँ पे दिया गया है लिंक टेक्स्ट और यहाँ पे एंकर टैग को बंद किया हुआ है। तो ये एच टी एम एल का सिंटैक्स है, इसको हम डिटेल से जानते हैं। सबसे पहले ए क्या होता है, तो यहाँ पे ये देखो ए का मतलब होता है एंकर टैग को रिप्रेजेंट करता है और ओपनिंग एंकर टैग से एक लिंक को डिफाइन किया जाता है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है href, तो इसको जानते हैं। href इसका पूरा नाम हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस होता है। href एंकर टैग को एक ज़रूरी एट्रीब्यूट है जो डेस्टिनेशन एड्रेस को डिफाइन करता है। इसके बाद यहाँ पे ये देखो लिंक टेक्स्ट लिखा हुआ है। लिंक टेक्स्ट वह शब्द या शब्दांश होता है जो यूज़र को दिखाई देता है, मतलब जिस पर क्लिक होती है। यहाँ आप अपनी पसंद से कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखो जैसे लिंक टेक्स्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे हम जैसे यहाँ पे एड्रेस लिखा हुआ है, यहाँ पे हम अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पे टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है क्लोज किया हुआ एंकर टैग को, तो ये है, ये क्लोजिंग एंकर टैग होता है। ये ब्राउज़र को बताता है कि एच टी एम एल लिंक यहीं समाप्त हो गई है। इसके बाद है types of HTML links। तो सबसे पहला है इंटरनल लिंक। इंटरनल लिंक क्या होता है, इसकी डेफिनेशन यहाँ पे हम जानेंगे। इंटरनल लिंक एक वेबसाइट का दूसरा यूआरएल होती है, अर्थात किसी वेबसाइट के एक डॉक्यूमेंट में समान साइट के अन्य डॉक्यूमेंट की लिंक्स को इंटरनल लिंक्स कहते हैं। जैसे इस लेसन में हमने कई अन्य लेसन की लिंक्स को दिया हुआ है, ये सभी लिंक्स आपको इसी साइट के अन्य लेसन पर ले जाती है, उन्हें इंटरनल लिंक्स कहते हैं। इसके बाद सेकंड है External link. External link एक वेबसाइट पर किसी दूसरी वेबसाइट का यूआरएल होती है, अर्थात किसी वेबसाइट पर दूसरी वेबसाइट का यूआरएल या स्पेसिफिक पेज को एक्सटर्नल लिंक कहते हैं। आपको इस साइट पर कई External Links भी मिल जाएंगी। एक्सटर्नल लिंक आपको किसी दूसरी वेबसाइट पर ले जाती है और आप वर्तमान वेबसाइट से बाहर हो जाते हैं। एक्सटर्नल लिंक का मतलब ये होता है, जैसे आपने एक वेबसाइट ओपन की हुई है और उस वेबसाइट पर किसी दूसरी वेबसाइट का लिंक ओपन किया जाए तो उसको हम एक्सटर्नल लिंक बोलेंगे। इसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पे एक्सटर्नल लिंक कैसे बनाया जाता है इसको यहाँ पे जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है एच टी एम एल, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है हेड, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है टाइटल और यहाँ पे हमने लिखा हुआ है एक्सटर्नल linking और टाइटल को बंद किया हुआ है, हेड को बंद किया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है बॉडी। इसके बाद यहाँ पे सेंटर टैग यूज़ किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग टैग यूज़ किया हुआ है एच वन, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सटर्नल linking और यहाँ पे एच वन को बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे तीन वेब पेज को लिंक किया हुआ है। यहाँ पे ये देखो a href is equal to, यहाँ पे ये एड्रेस लिखा हुआ है फर्स्ट वेब पेज का A dot H T M L और यहाँ पे हमने इसको नेम दिया है एग्जाम्पल वन। इसके बाद यहाँ पे सेकंड वेब पेज है a href is equal to, यहाँ पे ये देखो बी नाम का यहाँ पे वेब पेज है B dot H T M L और यहाँ पे इसको नेम दिया है एग्जाम्पल टू। इसके बाद ये तीसरा वेब पेज है a href is equal to C, ये वेब पेज है C dot H T M L, इसके बाद इसको नेम दिया गया है एग्जाम्पल थ्री। इसके बाद यहाँ पे सेंटर टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग को बंद किया हुआ है और यहाँ पे H T M L tag को बंद किया हुआ है। तो एक्सटर्नल linking में हमने तीन वेब पेज को लिंक किया हुआ है। ये कहाँ पे है इसको देखते हैं, ये डेस्कटॉप पे है और यहाँ पे ये देखो एक वेब पेज ये है ए नाम का, दूसरा वेब पेज है बी नाम का और तीसरा वेब पेज है सी नाम का। इनको हमने यहाँ पे लिंक किया हुआ है। तो इसको यहाँ पे हम सेव करेंगे। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव एज पे गए, सेव एज पे जाने के बाद इसको यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव करेंगे और यहाँ पे इसको नेम देंगे external link dot H T M L. तो यहाँ पे हम डॉट एच टी एम एल लिखेंगे। ये external link dot H T M L ये हमने यहाँ पे नेम दिया। इसके बाद इसको यहाँ पे सेव कर देंगे। तो सेव करने के बाद ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये एक्सटर्नल लिंक का वेब पेज बन के आ जाएगा। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे एक लिंक ये बन गया है एग्जाम्पल वन, एक लिंक ये है एग्जाम्पल टू, एक लिंक ये है एग्जाम्पल थ्री। अगर हम इनको अलग करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे बी आर लिखा है इसको, इसके बाद एक और बी आर टैग यूज़ करेंगे, इनको यहाँ पे कॉपी करेंगे। ये कॉपी किया और इसके बाद यहाँ पे इसके पीछे यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखो यहाँ भी ब्रेक हो गई। तो यहाँ पे हमने इनको ब्रेक कर दिया है एग्जाम्पल वन एग्जाम्पल टू को। इसके बाद इसको यहाँ पे सेव करेंगे। यहाँ पे फाइल पे गए, सेव पे क्लिक किया सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया example one, example two, example three. तो ये हमने तीन वेब पेज को लिंक किया हुआ है। अब हम इसको चेक करेंगे कि एग्जाम्पल वन में क्या है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल वन पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया तो यहाँ पे ये वेब पेज है। ये देखो यहाँ पे ये वेब पेज दिए गया है एग्जाम्पल वन पे। इसके बाद बैक करेंगे, यहाँ पे गए और इसको बैक किया। इसके बाद सेकंड यहाँ पे वेब पेज को चेक करेंगे। इसके बाद सेकंड लिंक को चेक करेंगे, इसमें क्या है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल टू पे क्लिक किया तो एग्जाम्पल टू पे हमने ये वेब पेज क्रिएट किया हुआ है। इसके बाद फिर यहाँ पे इसको बैक करेंगे। बैक करने के बाद एग्जाम्पल थ्री इस लिंक पे क्या है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस लिंक पे ये लिखा हुआ है। तो इस हिसाब से यहाँ पे हम एक्सटर्नल लिंक बना सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे बैक करेंगे, ये बैक किया। इसके बाद एक्सटर्नल linking में अगर मैं यहाँ पे अपने चैनल को लिंक करूँगा तो वो भी यहाँ पे लिंक हो जाएगा। इसको करके देखते हैं। तो इसको हम यहाँ पे कॉपी करेंगे, कॉपी पे क्लिक किया। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे ये देखो C dot H T M L यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसको मैं यहाँ पे मिटाऊंगा और अपने चैनल का you are यहाँ पे एंटर करूँगा। तो ये मैंने यहाँ पे अपने चैनल को ओपन किया हुआ है, इसको यहाँ पे कॉपी करूँगा। ये देखो ऊपर एड्रेस है, इसको यहाँ पे कॉपी करूँगा। ये कॉपी किया, ये देखो राइट क्लिक किया, कॉपी किया। कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। राइट क्लिक किया और यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया। तो ये यहाँ पे एड्रेस आ गया। एड्रेस आने के बाद यहाँ पे एग्जांपल थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं अपने चैनल का नाम लिखूँगा। यहाँ पे इसको मिटाते हैं और यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम लिखा yashpal tech, ये चैनल का नाम लिखा। इसके बाद यहाँ भी हम ब्रेक कमांड यूज़ करेंगे, तो इसको यहाँ पे कॉपी करेंगे। ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे ए, यहाँ पे एच आर ई एफ यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद ये मेरे चैनल का यू आर एल है। इसके बाद यहाँ पे मैंने यहाँ पे नेम लिखा हुआ है yashpal tech, ये चैनल का नाम लिखा हुआ है। इसके बाद एंकर टैग को बंद किया हुआ है। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हम फाइल को सेव करेंगे। यहाँ पे सेव पे क्लिक किया, ये सेव हो गई। इसके बाद इसको ओपन करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये एक्सटर्नल लिंक, यहाँ पे ये फाइल नेम है, इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो एक एक्सटर्नल लिंक यहाँ पे और बन गया yashpal tech. इसको यहाँ पे हम ओपन करेंगे। ये देखो इसको यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये देखो मेरा यूट्यूब चैनल यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम एक्सटर्नल लिंक बना सकते हैं। तो ये तो हो गया एक्सटर्नल लिंक कैसे बनाया जाता है। इसके बाद हम ये सीखेंगे कि इंटरनल लिंक कैसे बनाया जाता है।
इसको हम नोटपैड में समझेंगे। तो यहाँ पे ये इंटरनल लिंक का एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो इसको कैसे बनाया जाता है, ये देखो यहाँ पे प्रोग्राम पे लिखा हुआ है एच टी एम एल, इसके बाद हेड टैग लिखा हुआ है, इसके बाद टाइटल टैग लिखा हुआ है और यहाँ पे हमने लिखा हुआ है internal linking. टाइटल टैग को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग को स्टार्ट किया हुआ है, यहाँ पे एच वन को यहाँ पे यूज़ किया हुआ है टैग को, हेडिंग टैग को, और यहाँ पे सेंटर टैग को यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है कंटेंट्स और इसके बाद यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ की हुई है। ब्रेक कमांड यूज़ करने के बाद इसको हम बाद में समझेंगे, जैसे ये हमने यहाँ पे लिखा हुआ है इसको बाद में समझेंगे, पहले समझते हैं इसको। ये देखो यहाँ पे ये लिखा हुआ है ए, इसके बाद ये एट्रीब्यूट यूज़ किया हुआ है नेम, इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे डबल क्वाटेशन में हमने लिखा हुआ है सेक्शन वन। इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट नेम लिखा हुआ है, कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं हम, हमने यहाँ पे सेक्शन वन ही लिखा। इसके बाद यहाँ पे एंकर टैग को बंद किया और यहाँ पे हमने ब्रेक कमांड का यूज़ किया हुआ है। और यहाँ पे ये देखो पैराग्राफ में हमने यहाँ पे सेक्शन वन पे हमने ये लिखा हुआ है, ये देखो तो सेक्शन वन हमने यहाँ पे यहाँ तक लिखा हुआ है। इसके बाद हमने यहाँ पे सेक्शन टू बनाई हुई है, ये देखो a name is equal to यहाँ पे डबल क्वाटेशन में सेक्शन टू और यहाँ पे नेम दिया गया है सेक्शन टू और एंकर टैग को बंद किया हुआ है। और सेक्शन टू जो है हमने यहाँ पे बनाई हुई है, ये देखो सेक्शन टू पे हमने यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये देखो। इसके बाद ये अगले सेक्शन बनाई हुई है ए, इसके बाद ये एट्रीब्यूट लिखा हुआ है नेम, इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे डबल क्वाटेशन में हमने लिखा हुआ है सेक्शन थ्री और यहाँ पे नेम दिया गया है सेक्शन थ्री। इसके बाद एंकर टैग को बंद किया है, ब्रेक कमांड का यूज़ किया हुआ है और सेक्शन थ्री को हमने यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये देखो ये सेक्शन थ्री पे हमने ये लिखा हुआ है। अब ये जो लिखा हुआ है section one, section two, section three, इनका हम यहाँ पे लिंक बनाएंगे। तो लिंक कैसे बनाया जाता है, ये देखो एक ही वेब पेज है और ये तीन सेक्शन है, तीन सेक्शन का हम यहाँ पे लिंक बनाएंगे। तो लिंक बनाने के लिए हम यहाँ पे ये देखो ये लिखा हुआ है ए, इसके बाद एच आर ई एफ, इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे डबल क्वाटेशन पे हम लिखेंगे हैश और इसके बाद लिखेंगे सेक्शन वन। तो यहाँ पे हमें हैश लिखना पड़ेगा, इसके बाद सेक्शन वन, तो ये जो है सेक्शन वन का लिंक यहाँ पे बन जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सेक्शन नेम ये हमने यहाँ पे सेट किया हुआ है। इसके बाद एंकर टैग को बंद किया है, ब्रेक कमांड का यूज़ किया हुआ है। तो सेक्शन वन, ये जो सेक्शन वन है ये देखो यहाँ से लेके ये जितना भी लिखा हुआ है ये सेक्शन वन है, इसका जो लिंक है ये बन जाएगा। ये देखो ये लिंक जो है सेक्शन वन का बन जाएगा। इसी तरह सेक्शन टू का लिंक बनाना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है ए, इसके बाद एच आर ई एफ, इसके बाद यहाँ पे डबल क्वाटेशन पे हैश सेक्शन टू और यहाँ पे नेम दिया गया है सेक्शन टू और इसके बाद एंकर टैग को बंद किया, ब्रेक कमांड का यूज़ किया हुआ है।
इसी तरह हमने यहाँ पे सेक्शन थ्री को लिंक किया हुआ है। ये देखो सेक्शन थ्री इसका लिंक बनाया हुआ है A H R E F is equal to, यहाँ पे हम लिखेंगे हैश और यहाँ पे सेक्शन थ्री, इसके बाद यहाँ पे सेक्शन थ्री नेम दिया, इसके बाद एंकर टैग को बंद किया है और यहाँ पे ब्रेक कमांड का यूज़ किया हुआ है। तो ये जो है तीन लिंक बन गए, section one, section two, section three. तो ये एक वेब पेज है, वेब पेज पे ये तीन सेक्शन बनाए हुए हैं, तो तीन सेक्शन को यहाँ पे हमने लिंक कर दिया है। तो इसको हम करके देखते हैं कि ये लिंक बने कि नहीं बने। तो यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे हम इंटरनल लिंक, ये इंटरनल लिंक लिखा, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे डॉट एच टी एम एल, ये लिखा। लिखने के बाद इसको डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। तो सेव पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में इंटरनल लिंक यहाँ पे वेब पेज बन के आ गया है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये सेक्शन वन, तो ये देखो यहाँ पे लिखा था A H R E F is equal to double quotation में हैश सेक्शन वन, और इसके बाद यहाँ पे नेम दिया है सेक्शन वन। तो ये सेक्शन वन ये एक लिंक यहाँ पे बन के आ गया है, ये देखो ये। इसके बाद ये जो है सेकंड है A H R E F is equal to double quotation में हैश सेक्शन टू, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है सेक्शन टू, तो ये सेकंड लिंक है। इसी तरह ये तीसरा है A H R E F is equal to double quotation पे हैश सेक्शन थ्री, इसके बाद नेम दिया गया है सेक्शन थ्री। तो ये तीन लिंक यहाँ पे बन के आ गए हैं। अब सेक्शन वन, ये देखो सेक्शन वन देखना है हमने, तो क्या करना है, सेक्शन वन के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो ये सेक्शन वन ओपन हो जाएगा। इसके बाद सेक्शन टू देखना है, तो हम क्या करेंगे, सेक्शन टू पे क्लिक करेंगे तो सेक्शन टू ओपन होगा। ये देखो क्लिक किया, ये सेक्शन टू ओपन हुआ। अगर हम सेक्शन थ्री देखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, सेक्शन थ्री पे क्लिक करेंगे, सेक्शन थ्री यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखो सेक्शन थ्री पे क्लिक किया, ये सेक्शन थ्री यहाँ पे ओपन हो गया। सेक्शन थ्री पे हमने क्या लिखा था, ये देखो सेक्शन थ्री पे हमने ये लिखा हुआ है, तो सेक्शन थ्री यहाँ पे ये ओपन हो गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे इंटरनल लिंक बना सकते हैं। यहाँ पे इसको बैक किया तो ये देखो जो भी सेक्शन हम ओपन करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वही सेक्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि एच टी एम एल में लिंकिंग क्या होती है, एक्सटर्नल लिंक क्या होता है और इंटरनल लिंक क्या होता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.